परिचय इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे मौसम और जलवायू के बारे में बताना मौसम की रिपोर्ट समझना मौसम आपने कभी देखा होगा कि सुबह धूप निकलने के बाद अचानक बादल घिर आते हैं और तेज बारिश होने लगती है या तेज बारिश कुछी मिंटों में गायब हो जाती है और चमक्ती धूप निकलाती है इसे ही मौसम बदलना कहते हैं तापमान, आर्द्रता, वर्शा, पवन और अन्यकारकों को मौसम के तत्व कहते हैं किसी जगह का मौसम इन्ही कारकों पर निर्भर है मौसम का संबंध हमारी प्रित्वी के वायु मंडल में होने वाले विभिन परिवर्तनों से है मौसम बदलने का कारण मौसम इतनी जटिल प्रक्रिया है कि यह बहुत थोड़े समय में अपना रूप बदल सकता है आप जानते हैं कि मौसम बदलने का कारण क्या है मौसम में सभी बदलाव सूरज लाता है प्रित्वी की सतह द्वारा उर्जा सोखना और परावर्तित करना, महासागर और वायुमंडल किसी जगह का मौसम तै करने में महतुपून भूमिका निभाते हैं. इसके अलावा प्रित्वी की कक्षा का विचलन, महाद्वी पीय बहाव और ग्रीन हाउस प्रभाव से भी मौ मौसम की रिपोर्ट और न्यूनतम धर्मामीटर कहते हैं. तालिका की चौथी पंक्ती में सापेक्ष आर्दरता बताई गई है. आर्दरता हाईग्रोमीटर से ना पी जाती है. मौसम की रिपोर्ट में कभी-कभी वर्षा की मात्रा भी दी जाती है. वर्षा की मात्रा मापन का यंत्र, वर्षा मापी यानि रेन गौज कहलाता है जलवायू आईए अब जानते हैं कि जलवायू और मौसम में क्या अंतर है लंबे समय में मान लीजिए 25 वर्ष में मौसम का ओसत रूप उस जगह की जलवायू कहलाता है अगर किसी जगह का तापमान अधिक तर समय उचा रहता है तो उसकी जलवायू गर्म कहलाती है अगर उचे तापमान के साथ बारिश भी बहुत अधिक होती है हम कहते हैं कि उस जगह की जलवायू गर्म और नम है जल वायू की स्थितियां रेकॉर्ड करने के लिए किसी एक जगह के लिए एक महीने के औसत तापमान की गणना दो चरणों में की जाती है पहले उस महीने में दर्ज औसत तापमान की गणना की जाती है उसके बाद कई वर्षों के उन औसत तापमानों का औसत निकाला जाता है सारांच आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं तापमान, आर्दता, वर्षा, पवन की गती आदी की द्रिष्टी से वायु मंडल की दिन प्रत दिन की स्थिती को उस जगाह का मौसम कहते हैं लंबे समय उदारण के लिए 25 वर्ष में किसी जगाह का मौसम का औसत स्वरूप जल वायु कहलाता है